पुश्पा पार्ट वन के बाद हर किसी की निगाहे पुश्पा पार्ट वन को रिलीज कर लोगों में पार्ट वन की स्टोरी को जानने की बेता भी बढ़ा दी है पुश्पा फिल्म ने एक ऐसा माहल बनाया जो इंडिन सीनेमा की बाकी फिल्मों से काफी अलग और हटके रहा हर कोई अलु अर्जुन की स्टाइल को फॉलो करते हुए इंस्टाग्राम पर अपनी रिल्स बनाते थे और उनके हर एक सौंग ने काफी धूम मचाया सामी सामी सौंग से लेकर श्रीवली तक सभी सौंग ने पूरे भारत बर में सभी दर्शकों का दिल जीत लिया लेकिन दोस्तो अब पुश्पा टू फिल्म से जो खबर आ रही है वो आप सभी के लिए काफी बड़ी खुशकबरी है दोस्तो जैसा कि हमने देखा कि पुश्पा पार्ट वन में आइटम सौंग ने काफी धूम मचाई अब बात रही पुश्पा टू के आइटम सौंग को लेकर तो इस फिल्म के आइटम सौंग से चुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है और यह खबर है कि पुश्पा पार्ट टू के आइटम सौंग को पूरी तरह से तयार कर दिया है देवी प्रसाद ने इस आइटम सौंग को म्यूजिक दे कर पूरी तरह से तयार कर दिया है और यह खबर खुद देवी प्रसाद ने बताई है पार्ट वन के सभी सॉंग में देवी प्रसाद नहीं अपनी म्यूजिक दी थी जिसने हर किसी का दिल जीत लिया था और इस बार भी पुश्पा टू के आइटम सॉंग में देवी प्रसाद नहीं अपनी म्यूजिक दी है अब बस इस आइटम सॉंग पर शूट होना बाकी है खबरों में मिली जानकारी के अनुसार ऐसा बताया जा रहा है कि इस आइटम सॉंग में अल्लू अर्जुन के साथ इस बार बॉलिवूर की दिशापटानी देखने को मिलने वाली है तो दोस्तो हर कोई एकसाइटेड है अल्लू अर्जुन और दिशापटानी को एक साथ देखने के लिए तो आप कितने एकसाइटेड हो पुश्पा पार टू के आइटम सॉंग को लेकर अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जबर बताए ओल्बो ओल्बो कर लोड़ देखना क्वानी को घट दो को प्राइटेब।